अगर आप शिक्षा के क्षेत्र में किसी भी डिग्री को परस्यू करना चाहते हो, बीट बीएड हो या फिर एमएड हो या फिर एजुकेशन में आप पीएचडी ही क्यों ना करना चाह रहे हो और आप बेहतर कॉलेज की इच्छा रखते हो, तो बेहतर नहीं बेहतरीन कॉलेजेस की इच्छा रखिए जिसमें RIE Regional Institute of Education और कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट ऑफ NCERT सबसे बड़ा और one of the best college है। RIE के कुछ चुनिंदा कॉलेजेस ही ऐसे हैं जिन्हें NCERT काफ़ी क्लोजली मॉनिटर करता है। टीचर एजुकेशन फील्ड में जितने भी इंपॉर्टेंट कोर्सेज होते हैं RIE उन सभी कोर्सेज को प्रोवाइड करता है। इन सारे कोर्स की डिज़ाइनिंग क्या होनी चाहिए, क्या सिलेबस होना चाहिए, किस तरीके का लेवल होना चाहिए एक बच्चे के लिए, इन सारे चीज़ों की देख रेख NCERT खुद करता है। आपको मालूम होना चाहिए कि NCERT की स्टैब्लिशमेंट 1961 में हुई थी। उसके कुछ साल बाद ही पूरे देश भर में ऑलमोस्ट चार से पांच RIE की स्थापना की गई थी, जिसमें से RIE Mysuru one of the one of them है। अगर RIE Mysore की मैं बात करूं तो जितने भी सदर्न स्टेट्स के बच्चे हैं, Andhra Pradesh, Karnataka, Kerala, Tamil Nadu, Telangana, Union Territory of Puducherry and Lakshadweep के बच्चों को एलिजिबल करता है for pursuing any of the teacher education field के कोर्स को फ्रॉम RIE Mysuru. अगर मैं RIE Mysuru के कैंपस की बात करूं तो लगभग 124 एकड़ में फैला हुआ है RIE Mysore का कैंपस। अमूमन आप देख पाते होंगे टीचर एजुकेशन फील्ड के जितने भी कोर्सेज होते हैं ना, उन सभी के कॉलेजेस को 10 से 11-12 कमरों में ही सिमट के वो रह जाते हैं, लेकिन RIE के कॉलेजेस ऐसे बिल्कुल नहीं है। RIE का कैंपस काफ़ी फैसिलिटेड है, वहाँ पे हर एक मॉडर्न फैसिलिटी को प्रोवाइड किया गया है आज के समय के हिसाब से। साथ ही में RIE का जो लोकेशन है वो मैसूर शहर के बीचों बीच रेलवे स्टेशन से काफ़ी कम दूरी पर ही स्थित है। मैसूर जो कर्नाटका की राजधानी है बैंगलोर, वहाँ से ऑलमोस्ट डेढ़ से दो सौ किलोमीटर की दूरी पर ही मैसूरू स्थित है। मुझे मैसूर के बारे में बताने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है क्योंकि मैसूर अपने आप में ही कितना खूबसूरत है ये आप सभी को पता होगा। करंटली मैं बात करूं तो RIE Mysore teacher education field में लगभग पाँच से छः कोर्सेज को प्रोवाइड करता है। हम थोड़ा सा ना RIE Mysore के ऑफिशियल वेबसाइट की टूर कर लेते हैं, एक एसेंस ले लेते हैं कि RIE Mysore का ऑफिशियल वेबसाइट दिखता कैसा है। Regional Institute of Education Mysuru की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो कुछ इस तरह की डिज़ाइन की गई है। इंटरफेस वगैरह को थोड़ा सा आप स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पे प्रिंसिपल सर का मैसेज दिया हुआ है, साथ ही में यहाँ पे क्या यूनिट्स है, मतलब NCERT के बारे में बेसिकली बात लिखी गई है, नोटिसेज आए हुए हैं, वो सारी चीज़ें दी गई हैं।
इंस्टीट्यूशंस पे आप क्लिक करोगे तो ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, आर आईज के बारे में, लोगो वगैरह। एडमिनिस्ट्रेशन पे आप क्लिक करोगे तो management company, dean of the instructions, academics वगैरह पे क्लिक करोगे तो आपको बातें समझ में आएंगी। धीरे धीरे जैसे ही आप प्रोग्राम्स की तरफ चेक करो तो आपको पता चलेगा अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम में ये I T E P के कोर्सेज प्रोवाइड करते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन में ये MSc BEd plus MEd diploma programme वगैरह ये प्रोवाइड करते हैं। साथ ही में स्टूडेंट सर्विसेज में अगर आप देखोगे तो स्टूडेंट क्लब्स वगैरह है, लाइब्रेरी की फैसिलिटी दी हुई है, लाइब्रेरी में क्या-क्या फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाती है वो सारी चीज़ें आपको समझ में आएंगी। अदर फैसिलिटीज़ में आप जाओगे तो पता चलेगा हॉस्टल्स वगैरह है, असेंबली हॉल है, ऑडियो वीडियो हॉल है, प्ले ग्राउंड्स है, ये सारी बातचीत आपको धीरे-धीरे समझ में आएगी। फिर गैलरीज आप चेक कर सकते हो, फोटोज़ वगैरह। IQAC internal quality assurance cells को भी आप एक बारी एक्सप्लोर कर सकते हो। So this will be all about website tour of Regional Institute of Education Mysuru. अगर अब भी आपको RIE NCERT के रिगार्डिंग किसी भी तरीके का कोई डाउट है, किसी तरीके की कोई डिस्प्यूट हो रखी है या कुछ भी आपको अपडेट चाहिए, आप हमारे प्लेलिस्ट को एक्सेस कीजिए NCERT RIE B.Ed 2024, जहाँ पे आपको सारी जानकारी मिलती रहेगी। प्लेलिस्ट की लिंक नीचे कमेंट और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पिन कर दी जाएगी। teacher Education के रिगार्डिंग आपको किसी तरीके का कोई डाउट या किसी तरीके की कोई इन्फॉर्मेशन या कुछ अपडेट चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, टीचर एजुकेशन रिसोर्स, जिसकी भी लिंक आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Delhi Bytes के बहुत से सेमिनार होते हैं, स्टूडेंट्स मीटअप होते हैं, बहुत सारे वेबिनार वगैरह होते हैं जहाँ पे अभिलाष सर खुद करियर काउंसलिंग करते हैं, teacher Education फील्ड पे खुल के चर्चा करते हैं बच्चों के साथ। इन सारे चीज़ों की जानकारी भी आपको हमारे Telegram group teacher education resource में मिलती रहेगी। teacher Education फील्ड में अगर आप किसी और कोर्स के लिए एस्पायर कर रहे हो और जितने भी प्रिपरेशन बूस्टर कोर्सेज होते हैं आप उन सभी के लिए आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट कर सकते हो W W dot Delhi bytes dot in, जहाँ पे जितने भी प्रिपरेशन के लिए परफॉर्मेंस बूस्टर कोर्सेज है उन सभी को आप बहुत ईजिली एक्सेस कर पाओगे। या फिर आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हो Delhi Bytes from the Play Store, वहाँ पे भी जितने भी कोर्सेज है काफ़ी ईजिली आपको एक्सेस करने को मिल जाएंगे। अगर मैं अभी बात करूं तो RIE Mysore के एक एक कोर्स को हम इंडिविजुअली कैटर करते हैं कि क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या सीट मैट्रिक्स है, इन सारे चीज़ों को हम देखते हैं। शुरुआत करते हैं बीएड बैचलर ऑफ एजुकेशन, जो कि दो साल का प्रोग्राम है। RIE Mysore में इनके दो ग्रुप्स को डिवाइड किया गया है, science and mathematics group, social science and language group. RIE Mysore से अगर आप बीएड करना चाहते हो और आपकी स्टेट वाइज एलिजिबिलिटी भी है तो इसके लिए आपको RIE के द्वारा कॉमन एंट्रेंस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करना होगा। साथ ही में अगर मैं सीट मैट्रिक्स की बात करूं, इंक्लूडेड जनरल कैटेगरी के बच्चों के लिए ऑलमोस्ट 50 सीट्स प्रोवाइड की जाती है और पाँच सीट्स ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के बच्चों के लिए रिजर्व कर दिया गया है, यानी टोटल 50 प्लस 5 55 सीट्स ही है RIE Mysore में दोनों ग्रुप्स के लिए, साइंस प्लस आर्ट्स के लिए। अगर मैं बात करूं RIE Mysore BEd की जो एक साल की फीस है वो सिर्फ और सिर्फ चौदह हज़ार सात सौ दस रुपये है। अगर मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करूं बीएड में तो मिनिमम 50% मार्क्स आपके होने ही चाहिए बैचलर डिग्री में या फिर मास्टर्स डिग्री में इन साइंस, और अगर आपने बीटेक बीटेक कर रखा है विद स्पेशलाइजेशन इन साइंस और मैथमेटिक्स, या फिर आपने बैचलर डिग्री या मास्टर्स डिग्री ले रखी है इन सोशल साइंस और humanities, then also you are completely eligible. Just आपके 50% मार्क्स एग्रीगेट होने चाहिए। पाँच परसेंट की रिलैक्सेशन मिलती है अदर कैटेगरी के बच्चों को। अपियरिंग या फाइनल ईयर के बच्चे भी एलिजिबल हैं। अगर आप बेहतरीन कॉलेज में जा रहे हो तो किस हिसाब से आप प्रिपरेशन करो कि आपका हंड्रेड परसेंट अश्योर्ड सिलेक्शन हो ही जाए, तो इसके लिए बहुत सिंपल सा तरीका है। प्ले स्टोर से आप हमारे ऐप को डाउनलोड कीजिए, जहाँ पे RIE B.Ed की पूरी की पूरी प्रिपरेशन कोर्स आपको प्रोवाइड की गई है, कंप्लीट सिलेबस कवरेज दी गई है, important notes, study materials provide किए गए हैं, subject wise recorded lectures provide किए गए हैं, मॉक टेस्ट वगैरह प्रोवाइड किया गया है। मॉक टेस्ट और लेक्चर आपको सेम प्राइस में दिया गया है। सबसे बेहतरीन बात यह है कि हमारे जितने भी क्वालिफाइड फैकल्टीज हैं जिन्होंने D triple S B, N V S, NET, J R F जैसे एग्जाम्स को क्वालिफाई किया है, उन सभी के गाइडलाइन में इस पूरे कोर्स की डिज़ाइनिंग की गई है। अगर अब भी आपको RIE B.Ed में किसी तरीके का कोई डाउट है या एलिजिबिलिटी में अब भी कुछ कसर रह गई है और आपके कोई डाउट्स क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, तो आप हमारे प्लेलिस्ट को एक्सेस कीजिए NCERT RIE B.Ed 2024 वाला, जहां पे एक वीडियो होगा NCERT RIE B.Ed 2024 करके, वहां पे RIE B.Ed के रिगार्डिंग आपको हर एक जानकारी मिल जाएगी। साथ ही में अब हम चर्चा करते हैं ITEP के जो प्रोग्राम्स होते हैं, इंटीग्रेटेड teacher Education programme के अंतर्गत जो दो कोर्सेज को प्रोवाइड किया जाता है RIE Mysuru के द्वारा, जिसकी entrance examination national common entrance test के द्वारा की जाती है, जिसे एनटीए खुद कंडक्ट करता है। तो अगर मैं बीएससी बीएड की बात करूं तो यहाँ पर भी दो ग्रुप्स हैं अंडर बीएससी बीएड, एक मैथमेटिक्स का ग्रुप है, एक बायोलॉजी का ग्रुप है, और इसकी बहुत ही बेसिक सी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। आप प्लस टू या फिर प्लस टू लेवल का कोई भी एग्जामिनेशन आप क्वालिफाइड होने चाहिए, जहाँ पे 50 परसेंट मार्क्स आपके होने ही चाहिए। अदर कैटेगरीज के बच्चों को पाँच परसेंट की रिलैक्सेशन दी जाती है। बी ए बी एड में भी सिमिलर एलिजिबिलिटी ही है, आपके मिनिमम 50 परसेंट मार्क्स होने चाहिए। प्लस टू में अदर कैटेगरीज के बच्चों को पाँच परसेंट की रिलैक्सेशन मिलती है। अगर मैं बात करूँ 2021-22 या फिर अपीयरिंग या अपीयर्ड बच्चों के लिए, तो they are completely eligible for pursuing BSc BEd या BA BEd from RIE Mysuru, अगर आपकी स्टेट वाइज एलिजिबिलिटी भी है। अगर मैं सीट मैट्रिक्स की बात करूँ तो in BSc BEd 50 plus five seats provide किया जाता है। साथ ही में अगर बीए बीएड की मैं बात करूँ तो वहाँ पे भी आपको 50 प्लस फाइव सीट्स प्रोवाइड किया जाता है। अगर मैं कोर्स फी की बात करूँ तो चौदह हज़ार सात सौ दस रुपये जो कि साल भर का ही फीस है बीएससी बीएड या बीए बीएड में। अब हम चर्चा करते हैं मास्टर्स ऑफ एजुकेशन जो कि दो साल का प्रोग्राम होता है। यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है उससे पहले आपको ये बात मालूम होना चाहिए कि अगर आप मास्टर्स इन एजुकेशन कर रहे हो फ्रॉम RIE Mysore और आपकी स्टेट वाइज एलिजिबिलिटी भी है तो RIE के द्वारा ही कॉमन एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट होता है, जिस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करने के बाद ही you will be eligible to pursue M Ed from RIE Mysore. अगर मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे थोड़ा सा प्रकाश डालूं तो आपकी किसी भी बैचलर डिग्री में वो हो सकता है आपका बीएड हो या बीए बीएड हो या फिर बीएलएड बीएड हो या फिर डीएलएड बीएड हो, जहाँ पे हर एक बैचलर डिग्री में इन आर्ट्स और साइंस आपके मिनिमम 50 परसेंट मार्क्स होने ही चाहिए। अदर कैटेगरीज के बच्चों को 5 परसेंट की रिलैक्सेशन दी जाती है। अगर मैं सीट मैट्रिक्स की बात करूं तो 50 प्लस फाइव सीट्स यानी 55 सीट्स है एमएड में। अगर मैं थोड़ा सा चर्चा करूं कोर्स फी के रिगार्डिंग तो चौबीस हज़ार चार सौ चालीस रुपये ही है फर्स्ट ईयर का फीस एमएड का। अगर आप RIE MEd के लिए भी प्रिपरेशन करना चाहते हो तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कीजिए, वहाँ पे एमएड के लिए पूरी की पूरी प्रिपरेशन कोर्स आपको प्रोवाइड की गई है। अब हम चर्चा करते हैं एक स्पेशल प्रोग्राम को जो कि सिर्फ और सिर्फ RIE Mysore में ही प्रोवाइड किया जाता है, जो कि छः साल का प्रोग्राम होता है और वो एमएससी प्लस बीएड होता है, जहाँ पे बच्चों को BSc plus MSc plus BEd की डिग्री प्रोवाइड की जाती है। इसके लिए एमएससी बीएड आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स तीनों सब्जेक्ट्स में ही प्रोवाइड किया जाता है, एम फॉर मैथमेटिक्स या स्टैटिस्टिक्स, जिसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होती है कि आप प्लस टू या हायर सेकेंडरी या सीनियर सेकेंडरी या फिर किसी और इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन में मिनिमम आपके 50 परसेंट मार्क्स होने ही चाहिए। अपीयरिंग या जितने भी अपीयर्ड बच्चे हैं 2021, 22, 23, 24 के, वो एलिजिबल हैं।
अगर मैं स्टेट वाइज एलिजिबिलिटी की बात करूं तो यहाँ पे किसी भी स्टेट वाइज एलिजिबिलिटी नहीं है, पूरे देश भर के बच्चे एलिजिबल हैं एमएससी बीएड परस्यू करने के लिए फ्रॉम RIE Mysuru. हर एक सब्जेक्ट में MSc BEd in physics, MSc BEd in chemistry, MSc BEd in mathematics, बाईस बाईस सीट्स प्रोवाइड की जाती है बच्चों को। अगर मैं कोर्स फी की बात करूँ तो बहुत ही नॉमिनल चार्जेस है, पंद्रह हज़ार दो सौ चालीस रुपये ही है फर्स्ट ईयर का फीस। अगर मैं बात करूं कि RIE Mysore में स्कॉलरशिप प्रोवाइड की जाती है या नहीं, तो हाँ, RIE Mysore प्रोवाइड करता है स्कॉलरशिप। अगर मैं हॉस्टल्स की बात करूं तो टोटल चार से पांच ऐसे हॉस्टल्स हैं जो कि RIE के बच्चों के लिए लड़कियां और लड़कों दोनों के लिए ही प्रोवाइड किया जाता है। Thank you so much, this will be all for this lecture. हमारे सारे सोशल मीडिया के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं। God bless you all. Do subscribe Delhi Bytes.